Hi everyone, welcome to my channel. आज हम एक नया टॉपिक के बारे में पढ़ेंगे, HVI करके बोलते हैं, High Volume instrument. ये खाली कॉटन का टेस्टिंग के लिए यूज होता है और इसका नाम HVI इसलिए रखा हुआ, High Volume instrument इसलिए रखा हुआ क्योंकि large number of sample size इसमें टेस्ट होता है। मतलब कभी कभी 100 बेल का आया, 200 बेल का आया, एक दिन में आप 800 1000 बेल का भी टेस्टिंग कर सकते हो रैंडमली सैंपल लेके, इसलिए इसका High Volume instrument बोलते हैं। वो ये मशीन आने से पहले अपना एक ध्यान रखना, जैसे अपना पुराना टेक्नीशियन रहते थे ना, वो क्या करते थे, बेल से थोड़ा रुई ले लिए, ऐसे स्टेपलिंग हाथ से कर दिए और देख लिए भाई ये 28 mm 25 mm ऐसे अंदाज से कर लेते थे। और इसका स्ट्रेंथ भी ऐसे कान के पास लेकर तोड़ देते थे, वो स्ट्रेंथ आ गया। उनको कोई मतलब एक्यूरेट तो नहीं आता, लेकिन इनको इतना अच्छा हैबिट था, वो स्ट्रेंथ कितना है, लेंथ कितना है, कौन सा काउंट में यूज कर सकते बोल देते थे। लेकिन जब से HVI आया ये सब चीज़ नहीं करना पड़ता है। HVI का आपको बता दूं एक बार, देखो एक रहता है High Volume instrument HVI, और उससे एक एडवांस मशीन भी है, हम बाद में इसको पढ़ेंगे ये चैप्टर के बाद। इसको बोलते हैं AFIS, मतलब एडवांस्ड फाइबर इंफॉर्मेशन सिस्टम। ये जो AFIS है इसके बारे में हम अगला चैप्टर में पढ़ाएंगे क्योंकि वो बड़ा लंबा चौड़ा ये टॉपिक है, तो इसीलिए हम पहले HVI के बारे में बता देते हैं आपको। HVI के बारे में क्या होता है, ओनली कॉटन फाइबर का टेस्ट होता है और वो physical properties of cotton, cotton का जितना फिजिकल प्रॉपर्टी है वो हम लोग को इसी से मिल जाता है। और सबसे पहले देखिए फाइबर लेंथ इन mm, ठीक है, उसके बाद माइक्रोग्राम पर इंच, उसके बाद आया लेंथ यूनिफॉर्मिटी, मतलब उसके बाद आया स्ट्रेंथ आया ग्राम पर टेक्स, फिर एलोंगेशन आया, फिर कलर आया, ट्रास आया, मैच्योरिटी आया, शॉर्ट फाइबर इंडेक्स और SCI spinning consistency index. ये जो 10 पॉइंट मैंने लिखा, ये हर एक पॉइंट हम एक एक करके अभी आपको समझाएंगे कैसे इसको निकालते हैं, कैसे बनाते हैं, ठीक है। आप मेरे साथ जुड़े रहिए, अब बताता हूँ आपको।
नेक्स्ट पॉइंट देखिए, अपन डिटेल में जाते हैं। सबसे पहले पॉइंट मैंने लिखा था लेंथ। वो लेंथ का क्या होता है, जैसे अपना फाइब्रोग्राम प्रिंसिपल में लेंथ नापते हैं ना, ऐसे ही उसमें नापा जाएगा। वो लेंथ आएगा mm आएगा। और एवरेज फाइबर लेंथ जो है उसका कैसे होता है, देखो दो प्रकार का आएगा। एक तो आएगा अपर हाफ मीन लेंथ, एक आएगा स्पान लेंथ इन mm। ये जो स्पान लेंथ इन mm है उसी हिसाब से अपन मशीनरी का सेटिंग वगैरह करते हैं। और अपर हाफ मीन लेंथ रहता है उसका भी एवरेज आता है। और लेंथ यूनिफॉर्मिटी देखिए, ये आपके mm में आ जाएगा। लेंथ यूनिफॉर्मिटी क्या होता है, जो सबसे पहले देखिए यूनिफॉर्मिटी इंडेक्स और यूनिफॉर्मिटी रेशियो, ये दोनों मतलब एक जैसा रहता है लेकिन इसका मीनिंग अलग अलग रहता है। यूनिफॉर्मिटी इंडेक्स जो होता है mean length divide by UHML, मतलब मीन लेंथ जो होता है UHML में डिवाइड होता है तो उसका आता है यूनिफॉर्मिटी इंडेक्स। ये जनरली 45 से वही 48 तक रहता है। और ये अगर यूनिफॉर्मिटी इंडेक्स अगर कम आ जाएगा तो इसमें क्वालिटी का बहुत फ़र्क पड़ता है, क्वालिटी में दिक्कत जाता है। मतलब हर तरह का CSP हो और IPI हो, सब में दिक्कत जाता है। और दूसरा हो गया यूनिफॉर्मिटी रेशियो। इसमें क्या होता है, 50% span length is divided by 2.5% span length, इसमें डिवाइड करेंगे तो यूनिफॉर्मिटी रेशियो आएगा। उसके बाद देखिए स्ट्रेंथ, स्ट्रेंथ जो आता है जैसे अपन क्लाम्प का अंदर रहता है ना कुम्बिंग डिवाइस, दोनों साइड से अपन इसको क्लाम्प में टाइट करके बांधते जाते हैं, जैसे फाइबर लेंथ निकालते हैं वही वाला कुम्बिंग डिवाइस में अपन क्लम्पिंग करते हैं, वो बंडल के स्ट्रेंथ के हिसाब से आएगा। और स्ट्रेंथ क्या होता है देखो, bundle of fibre breaking force required, जैसे फाइबर अपन दोनों क्लाम्प में बांध रखे, इसको समझ लो खींचने से जो अपन को ताकत चाहिए, जो फोर्स चाहिए टूटने तक, उसी को ही अपन स्ट्रेंथ बोलते हैं। और वो स्ट्रेंथ हमेशा आता है ग्राम पर टेक्स में, जिसका स्ट्रेंथ ज़्यादा रहेगा वही अपना मटेरियल अपना यूज में लेते हैं। जैसे अपना ओपन एंड के लिए अपना यूज में लेंगे ना तो उसमें 20-22 का ग्राम पर टेक्स चल जाएगा। और वो स्पिनिंग के लिए रिंग स्पिनिंग लेंगे वो कम से कम 25 से 34 33 ऐसे ही तक आना चाहिए ग्राम पर टेक्स। वो जितना ग्राम पर टेक्स बढ़िया रहेगा उतना मतलब फाइबर का क्वालिटी अच्छा माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, ये है एलोंगेशन। एलोंगेशन जो होता है ये बंडल के फॉर्म में जब अपन फाइबर रखते हैं ना, इसके बाद अमाउंट ऑफ स्ट्रेच, मतलब अपना कोम्बिंग डिवाइस में बंडल फॉर्म में रखा है। जैसे इसको खींचेंगे, ये कितना खींचने के बाद टूट जाता है, जो खींचने का जो परसेंटेज, इसी को स्ट्रेच जो बोलते हैं एलोंगेशन परसेंटेज। समझ लो अपना 25 mm का फाइबर है, अपने इसको खींचे तो 25.8 तक आ गया या 6 तक आ गया, जो भी आया, तो इसको अपन कितना परसेंट लंबा हुआ, इसी को एलोंगेशन बोलते हैं। एलोंगेशन जितना ज़्यादा रहेगा उतना बढ़िया है। एलोंगेशन कम रहेगा, स्पिनिंग का वैल्यू कम हो जाएगा, मतलब CSP वगैरह कम आएगा। तो एलोंगेशन हमेशा परसेंटेज में आता है। उसके बाद देखिए माइक्रोनियर वैल्यू, इसको बोलते हैं लीनियर डेंसिटी ऑफ फाइबर या थिकनेस। माइक्रोनियर वैल्यू जो होता है ग्राम पर इंच में आता है, मतलब उसका फाइबर का, जैसे अपने ऐसे फाइबर है ना, इसका मोटाई मालूम पड़ता है, ठीक है। और उसका मेजरमेंट होता है माइक्रोग्राम पर इंच में होता है। और ये जो अपना एयर फ्लो मेथड में अपन माइक्रोनियर वैल्यू निकालते हैं, उसका देखिए, जैसे अपने ये फाइबर भरा हुआ एक इसमें मतलब जाली वाला इसमें, तो इसमें अपन ऊपर से एयर फ्लो करेंगे, इधर से पास करेगा। जो एयर फ्लो जिसमें ज़्यादा होगा, इसका मतलब फाइबर टू फाइबर गैप ज़्यादा है। तो फाइबर टू फाइबर गैप कैसे ज़्यादा होता है? जो मोटा मोटा फाइबर होता है, और पतला फाइबर होगा तो एयर फ्लो कम रहेगा, क्योंकि वो कंपैक्ट हो जाएगा, तो नज़दीक नज़दीक आ जाएगा, तो एयर फ्लो कम होगा। उसी मेथड से अपन निकालते हैं इसका माइक्रोनियर वैल्यू। यहाँ देखो मैं दिखा दिया, एयर फ्लो मोर है तो कोर्स फाइबर, लेस है तो फाइन फाइबर, माइक्रोग्राम पर इंच आता है। तो जितना माइक्रोग्राम पर इंच जो होता है ज़्यादा, तो TPI वगैरह उसमें ज़्यादा देना पड़ता है, वो क्वालिटी ख़राब मानते हैं। वो माइक्रोनियर वैल्यू जब कम आएगा तो अब ये बढ़िया क्वालिटी में आता है। फाइन कटन में माइक्रोनियर वैल्यू कम आता है तो अच्छा कटन में जाता है, उसमें TM कम देने से भी अपना काम बन जाता है। तो माइक्रोनियर वैल्यू कम रहेगा तो अच्छा होता है, ठीक है। उसके बाद देखिए कलर ग्रेड। कलर क्या होता है, दो प्रकार का है, एक RD colour degree of reflection बोलते हैं, और दूसरा है plus B yellowness of fibre. Degree of reflection मतलब जो उसका सफ़ेदीपन कितना कितना उसमें रिफ्लेक्ट करता है, ग्लेज रहता है, वो है। और वो प्लस बी वैल्यू होता है पीला कलर, जो पीलानेस होता है, और ये होता है 7.5 से 11.5 तक रहता है प्लस बी वैल्यू। और RD value रहता है 72 से 80% तक रहता है। तो ये दोनों से अपन कटन का रेट भी डिसाइड होता है। ज़्यादा पीला कटन होता है रेट कम हो जाता है, या RD value कम रहता है तो रेट कम हो जाता है। ये अपन टेस्टिंग का मतलब ये होता है, फाइबर का एक्चुअल प्रॉपर्टी मालूम पड़ेगा तो हमको फाइबर का कौन सा काउंट में यूज करेंगे, क्या रेट आएगा, ये सारी चीज़ पता करने के लिए करते हैं।
उसके बाद देखिए ट्रास, ट्रास होता है एक क्या वीडियो स्कैनर रहता है। वीडियो स्कैनर में क्या होता है, जैसे अपना मटेरियल उसमें रहता है ना, वो स्कैन करता है, उसमें जैसे ट्रास होता है और उसका सरफेस देखता है कितना सरफेस कवर किया, फिर कर्टन है वो कितना सरफेस कवर किया, तो ट्रास को कर्टन सरफेस में डिवाइड कर देगा तो वो परसेंटेज आ जाएगा। ट्रास हमेशा परसेंटेज में आता है, ठीक है। और other than cotton is trash. Trash क्या होता है, देखो ये कर्टन प्रोसेस करते हैं, कोई सीड टूट के उसका अंदर जाता है, लीफ टूट के जाता है, पत्ते जो होता है वो घास भी रहता है, मतलब आप छोड़ लो कर्टन छोड़ के जो भी सारी चीज़ रहेगा तो वो सब ट्रास में आता है। और ट्रास भी दो प्रकार का होता है, एक रहता है मतलब बड़ा साइज का ट्रास रहता है और एक छोटा साइज का रहता है। बड़ा साइज को ट्रास में गिनती आता है, दूसरा बोलते हैं माइक्रो डस्ट बोलते हैं, ठीक है। नेक्स्ट पॉइंट देखिए, एक रहता है shirt fibre index. Shirt fibre आपको बताया था, जो हाफ इंच से नीचे वाला जो फाइबर रहता है शर्ट फाइबर है, तो कोई कोई कर्टन अच्छा माना जाता है जिसमें शर्ट फाइबर कम रहता है। शर्ट फाइबर इंडेक्स हमेशा परसेंटेज में आता है और वो ये परसेंटेज जैसे अपना अच्छा क्वालिटी कर्टन बोलते हैं तो शर्ट फाइबर 5 से 6% तक रहे तो, और कोई कोई कोर्स काउंट के लिए कर्टन मंगाते हैं ना, उसमें से 8-9% शर्ट फाइबर आ जाता है। तो शर्ट फाइबर जितना ज़्यादा रहेगा इतना क्वालिटी अफेक्ट करेगा, मतलब IPI बढ़ेगा, नेप्स बढ़ेगा, सब प्रॉब्लम आएगा। और उसके बाद देखिए सबसे एक मेजर जो मेजर चीज़ है SCI करके बोलते हैं, HVI report में बनता है। और वो जो SCI है कॉटन प्रॉपर्टी का मिला जुला रिजल्ट से वो कंप्यूटराइज निकलता है। और सबसे पहले देखिए उसका सबसे लंबी सबसे हाई इसका वैल्यू रहता है लेंथ। लेंथ का ऊपर 50% डिपेंड करता है SCI। उसके बाद माइक का ऊपर डिपेंड करता है 10%, लेकिन माइक है माइनस का वैल्यू रहता है, माइनस का वैल्यू रहता है। माइक मतलब हो गया जैसे माइक ज़्यादा होगा तो माइनस साइड जाएगा, मतलब SCI घटेगा, और माइक कम रहेगा SCI बढ़ेगा। और लेंथ प्लस में है क्योंकि लेंथ जब बढ़ेगा तो SCI बढ़ेगा, घटेगा तो घटेगा। लेकिन माइक का केस में उल्टा है, ये 10% अफेक्ट करता है। और स्ट्रेंथ भी देखो 30% लिया हुआ। स्ट्रेंथ क्या होता है, मतलब जितना स्ट्रेंथ ज़्यादा रहेगा SCI बढ़ जाएगा और स्ट्रेंथ कम रहेगा घट जाएगा। और B plus value RD value 10% रहता है। और ट्रास वगैरह भी मिला के ये टोटल मिला के कितना 50 30 80 10 90 10 घट गया 20, ट्रास वगैरह रहा तो ये 20% रहेगा।
ये ट्रास अगर ज़्यादा रहेगा तो अपना स्पिनिंग का दिक्कत जाएगा, मतलब वैल्यू घट जाएगा SCI का, और कम रहेगा बढ़ेगा। B plus value वो अगर ज़्यादा रहेगा तो घट जाएगा, कम रहेगा तो अच्छा है। RD value भी ज़्यादा रहेगा अच्छा है, कम रहेगा ख़राब है। तो ये सारे का मिला जुला SCI report बनता है। आपको फॉर एग्जांपल बोलता हूँ, आपके जैसे स्पिनिंग मिल में 100 बेल का मंगाया तो रैंडमली अपने 20 बेल चेक किया, जो SCI report आया समझ लो 140 से 160 तक आया, ठीक है। 20 बेल में से ये आया 18 बेल में आया, 18 बेल में ये आया तो 2 बेल आया, एक 125 आया और 128 आया, 2 बेल का ऐसे आया। 2 बेल जो ऐसे आया, ये बेल को रिजेक्ट करने का, ये बेल क्या करोगे, रिजेक्ट करके आप ओपन एंड में डाल दो या उससे कोर्सर काउंट वाला प्रोग्राम में डाल दो, लेकिन ऐसे बेल लेना नहीं जिसमें SCI कम रहता है। SCI कम रहेगा ओवरऑल आपको क्वालिटी में प्रॉब्लम आएगा। और CSP देखो, CSP आप आजिम कर सकते हो, जैसे आपके पास सारी प्रॉपर्टी का पैरामीटर आ गया ना कटन का, आप CSP आजिम कर सकते हो, भाई मेरे को इतना तक मिल जाएगा इसमें, क्योंकि सारी डाटा आपको क्लियर हो जाएगा तो CSP मालूम पड़ जाएगा। उसके बाद देखो यूज, HVI use करते अपना देखो छोटे छोटे स्पिनिंग मिल में HVI का मशीन भी नहीं रहता, जैसे आटीरा बीटरा सिट्रा जो research center वहाँ भेज के पैसा अपन दे के करवा लेते तब सही रहता है। नहीं तो कटन का जो पार्टी है, मर्चेंट लोग हैं जो बिजनेस करते हैं उनका पास रहता है। और research center में भी जहाँ रिसर्च करते हैं जैसे कैसे बढ़िया क्वालिटी कटन बनाएंगे वो लोग भी रखते हैं, मतलब HVI testing machine. तो बाकी ये HVI बहुत बढ़िया चीज़ है। ये टॉपिक मैं यहीं पे समाप्त कर रहा हूँ, लेकिन उससे पहले बता दूँ, इससे अगला टॉपिक आएगा अपना AFIS में अपन उसके बारे में डिटेल में समझाएंगे, वो बड़ा बड़ा टॉपिक रहेगा। और वो मेरे को उम्मीद है आप HVI वाला जो टॉपिक आप समझ गए। और धन्यवाद।